साथ की अम्मी की बट्टे है आज तो वो रात के बारा बजे उन्हें सर्प्राइज करने के लिए कॉल करना चाह रहा था सर्प्राइज देने का ये कौन सा तरीका है पहले कितनी बार कर चुके होई है पहली बार सर्प्राइज उनकी बड़्दी तो ऑक्टूबर में होती है शायद आपको कोई मिसंडिस्टार्णिंग होई है ये काल के बजे के दाउस बेग को क्या समझते है याद है तुझे जो कल हमारी ग्रूप फोटो ली गाई थी जिस कैमरे से ली थी ना वो ले आई बस हम पांचों भाई मिल के वो तस्वीर डिलीट करेंगे हाँ बहुत जरूरी बारा बजे लेफ्ट विंग के पीछे यकीन नहीं आता ना तो आके खुद देख लो अध शारिक चार चट्डियां दो पजामे और डबल पेंट पैन के आ रहा हूँ तुम लोगों की क्या पोजेशन है मैंने फिजिक्स का डिफेंस लिया है वेरी गुड आँ शारिक तेरे कैसी ना येरा डिफेंस कम जोड़ है हक सच बोलने का जबारा चलागे हमा मेरे सच बोला हक के लिया बाज़ित है टीचरो ना मुझे ही जुपकरा दिया हुआ क्या है कुछ तो बता जब से आई है रोए जारी है बस अमा वो सारी लड़की आए ना नकले करके वो जैसी मेहनत करने वारी लड़कियों का अख बार रहें थी तो मैरे अपने और अपने जैसी बेचारी लड़के लिए अवाज अटाए तो टीचरों ने मुल्का तो कुछ ना कुछ हो जाएगा तेरा क्या होगा पुत्तर? क्या मैं समझ रहू कि इस बार भी अल्ला के हुकम से तू थेल हो जाएगी? कैसी बाते कर रही हो, मा? चौदरी महरदीन की बेटी अभी इतनी नालाइक नही हुई कि इस साल भी पास नहो इस साल ये मैदान मारूँगी मैं इसका मतलब है कि पर्चा अच्छा हुए पर्चा तो बहुत अच्छा हुए मा दस के बजाए ना बारा सवालों के जवाब दे के आई हूँ अच्छा बस टीचरों की नियत पे थोड़ा शक है मैंने सच बोला था ना तो शायद वो मुझे जानबूच के फेल कर दे बस तुम जहनी तोर पे तयार रहे ना कुछ भी हो सकता है जानते हो पुतर दुनिया में कुछ भी हो सकता है पर तू पास नहीं हो सकती परचने सारो दिलार रह्मर परे तरफ्टी ओ कमार तरफ्ट्वाने माजी शाने आचाने बस तरफ्ट्वाट्षा एगाई विश्वच जाना ये इन डाइस की तरफ क्यों जा रहे हैं? एलान करने कैसा है एलान? उमरे के टिकटों का चना है कि इस साल कॉलिज की तरफ से चार खुछ नसीबों को उमरे पे भेजा जा रहे है रात को कुरान दाजी होई है मभारको हम जारो के नाम निकले तु मार ले बॉंगियां बेटा जिता तु ओश्यार है ना तो उसका तियार है केन चेक कर इंटरनेशनल पेस्थी प्रोग्रेम स्टार्टोंने बहले अज तो गए काम से तेरा भाई पक्का इंतिजाम कर के आया है चार चड़ियां दो पजामे और डबल पेंट पहन के आया हूँ अ चोरी किला है मैंने तो बेटा बाले जी की बुक का दिफेंस लिया वै तुम लोगों की क्या पोजेशन है मैंने फिजिक्स का दिफेंस लिया है वेरी गुड अचारिक तेरे कैसी ना मेरा डिफेंस कमजोर है खुर्षीद फिर्दॉस स्टेप पावड़ खुर्षीद फिर्दॉस सुना नहीं स्टेप पावड़ जदी सब अपने टाइँ आना चारे को दो थोड़ा सा आस्रा तो मिल जागा ऐसे भी खुद पूरी की पूरी किताबें रखके आ गए हो अब में चटाइएं पर टक्स खा रहे हो मुझे नहीं साहिए अच अब कॉलेज की इंट-इंट को मालू में कि महारी केनिंग होने वाली है तो तो बंदो पस कर क्यों नहीं आया अब एंजॉय कर खुश्यीत के बाद हमारी बारी है हाथ उपर लगता है अज है एडमास्टर साब दो किलो तेसी की पी कराए है सही सही कह रहे है सही फॉर में लग रहे है हाज अंकल गही के साथ दो देसी मुखरगे पी पड़का के आया है आज के बाद तो मैं कहीं नहीं बेट सकोंगा वाइव आज के बाद अगर किसी ने भी स्कूल बंक करने की कोशिश की तो पांच की बजाए पंदरा केन की पनिश्मेंट मिलेगी अंडर्स्टेंड? यह सर्! अब गो तो यह क्लासिश यहार कुछ समझ भी नहीं आदा खुशीद के साथ तो हमने भी फंस नहीं था तो हमें क्यों अजाद कर दिया है? बज़े लग रहे है इसने वारे नाम नहीं लिए नहीं लिए हम्ँआज नहीं नहीं सकता अब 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 दर्जे का महँए उसके बाप ने एक दपका दिया होगा, उल्टी की तना साइर नामों गल्दी होंगे उसने आसाई कहानी भी बता दी होगी तो पर हमारी केनिंग क्यों नहीं हुए यही सोचने वाली बाद है ना मुझे लगता है उसने दोस्टी के गुर्बानी में सारा इल्जाम खुद्पे ले लिया है अगर ना लिया हो तो ना तो फिर्दोस साब ना असेमली में अपने बेटे के बजाए हम चारून की अम्नी आपा एकर्वानी थी है अजमार्स अगर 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 अजी बात है तो वो एक अजीम इनसान है और हम सबको उसके हाथ चूंके मर जाना है खुषीड खुषीड मेरी जान तेरी अजमत को सलाम तूने अपने बैक याड पर डंडे तो खा लिये लेकिन अपने दोस्तों की इसर पर आंच सतना अने दी अज़ कुषीड बात करें अज़ा कोई बीकिताब लेकिजाएगी ना तो तेरे नाम से श्रूओ और तेरे नाम पर खतम बिलकुल हम अभी यही बात कर रहे थे कि खुर्षी दोस्ती का दूश्ता नाम है तुमारे यही इस कुषबानी ने हम सब को खरीद लिया दिल से कह एक सिकने सिकने आच्छे मेरे दिल में तरी वो जगा है जो एक मुरीद के दिल में होती है उसके पीड के लिए आज से तू मेरा मुर्षद मैं तेरा मुरीद हूँ जो कहेगा आंके बंकर के नाम आने तो काफिर हो के मरूक कसम से मैं क्या कहूँ हूँ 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 क्या कह स तुम यारों के दुआउं से में तु निकल आया हूँ लेकिन अब तुम लोगों के डूपने का वक्ता आ चुक है मैंने अब आको कर सब सच बता दिये कि तुम लोगों ने मुझे किस तरह से बेवगूफ बनाया अब फिर उने मुझे से लिए मेरा कैमरा मुझे दिवार में चुड़ा के खुद भाग गए है तुम आपना ये रोना बंद करो और अपनी अस बैश्ती मा की कसम खाओ जो तुम जैसे दोस्की को यहां पर छोड़के खुद जनत में चड़ियां उड़ाने चली गई है जो तुम कह रहे हो सच कह रहे है अब में की कसम खाओ के कह रहो अबू सच कह रहा हूँ मैं फूरे बाप में अपरे और कोई माफी नहीं या तेरे लिए अबू मैं आपको सच बताए मैं मुझे सजा को दे रहे हैं अब तुम्हें उनके जूट में आने की सजा मिलेगी ताके आएंदा तुम उनकी बातों में आकर अपने बाप के नाम को मट्टी में ना मिला सको तुम्हारी सजा से इनसाफ के सारे तकाजे पूरे होंगे जो भी असूल तोड़ेगा उसको सजा मिलेगी जाए वो किसी जनरल का बेटा हो या फिर्दास आलम बेक का जिसकी एक अवास पर पूरी बटालियन रुक जाते थे अब अपनी सेस्जी बटालियन की खैर में आओ बेशरमो तुम लोग ने मुझे दोस्ती के नापे धोका दिया था ना मेरी माकुमियत का नजाइस फाइदा उठाया था अब देखो, मेरा बाप तुम्हों के साथ क्या करता है एना इधर टूबे, इधर मिखले इधर टूबे, इधर मिखले अब आप क्या होगा खेर मनालो दोस्तों अब हिजोर साब का कोई बड़ा गेम प्लैन है और कुछ नहीं होगा बस अब अब तूस इस बात पर पकचे हो जब जाओ कि हुशीत ने जो कुछ भी बोला ना सरसर जूट है हेड्मास्टर ने बुला है , सब ने यही बोलना है कि हमने तो इस खुर्षीर से कभी बात ही नहीं की एसी शकले बनाकर हेड़ मास्टर साब के सामने जाना है, जैसे अभी ताजा ताजा यतीम होए हूँ, जहरे पर इती मासूमिय तो नहीं चाहिए, कि हैड़ मास्टर क्या उसे खुद ही आसो निकल आ है, और अपनी कुर्शी से उचल कर हम सब को सीने से लगाते हुए बोले के दुबारा इन नुरानी शकलों पे किसी ने इल्जाम लगाया तो मैं रिजाइन कर दूँगा, क्लास में चलने नुरानी शकलवाई इबलीसों, एग मास्टर रांपर आगया तो सारे नूर की, क्लास है कौन सी, बायोलोजी, बायोजी, मैं तो समझाता है, लैंगविज की क्लास है, यार, भुक्स तो मैं कमरे में ही छोड़ाया, ओहो, बायो, तेंशना ले, हम जानते हैं तो तिक्ता भुलक करे, इसलिए हम दोनों तेरी किताबें ले आए थे, ये रही तेरी बालेची किताब, और ये रही तेरी, फिजिक्स क अजिए, बड़ रहतो, किताब में पी, ये ले, ले ना, पीजए, दूर दूर, अपर ले ले, ये ये तो नहीं छोड़ूं करें, थेंक यू, कमीनो, अपर लोगो साथ करता हो, चाहूँ मैं, नहारत केतने किताबे मेरी, यार, मैंने खाला से साफ साफ के दे के वो मेरे साथ साथ तुम्हें भी आईरलेंड गुलाएं, नहीं भई, नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, और वैसे भी न, तुम्हारी वो नादिया खाला मुझे दुनिया की सबसे ख़डू सातून लगती है, बिलकुल हैं तो सही, पत ताकि कसम पूरा महीना मुझे घर पे कैप करके रखाओ, वैसे यही मैं सोच हूँ, कि तुम गई तो तीन महीने के लिए थी, जल्दी वापिस कैसे आगे, दिलने नहीं लग रहा था, अब जाओंगी तो होस्टल में रहूंगी, काफी सारी इंफर्मिशन लेके आई हूँ पाकिस्तान में? मैं? जब तक मैं हूँ तो समझो पाकिस्तान में सब कुछ है. या राहील, माफ कर दो हमें, सुकून से बैठी है न, प्लीज बैठने दो. या बाहर जाओ, घूमो फिरो, दोस्तों के साथ गप शप लगाओ. जब दोस्त घर पे हो, तो बाहर जाने के क्या यहां से बर्दाश्ट नी कर सकती तुमें. राहील, चले जाओ, यहां से बर्दाश्ट नी कर सकती तुमें. लो जी, हो गई बेस्ती, पढ़ गी हमारे कलेजे में ठंड. वैसे एक बात कहूँ प्यारी घजर्ण, तुम से बेस्ती करवाने का अपना ही एक मज़ा है. अब तुम जाते हो यह दो थपड लगाके तुमारा मजा दो बाला करूँ अच्छा बाबा जा रहो जा रहो अलावन तुम जा रहो अगर शाम को अगर किसी ने माल रोड जाना हो तु बंदा हाजिर है यार तुम जाओ अगर हमने जाना होगा तो हम खुद भी जा सकते हैं फिल्हाल तुम जाओ तुमसे मैंने बिल्कुल नहीं पूचा दुछा दुआ से पूचा दुआ बताओ चलोगी यार अब भी अगर माफ कर दोगे ना तो शाम को पक्का चलेगी और हाँ आइशा वो याद है हम लोग फीवरिट केक खाते हैं वहां से वहां से वो केक दिलेंगे डान लव तुम्हारे लगाओ अपनी आखरी जंग में जाने से पहले अपनी कौम से खिताब करके यही का था कि ऐ फ्रांस के लोगो चाहे मेदाने जंग में मेरी लाश ही क्यूना मिले लेकिन तुम किसी बेगुना को बगार सबूत के सजा मत देना अच्छा न्यूटन ने कौन सी जंग लड़ी थी बैटा सर फर्स्ट वर्ट वर्ट अगर उन चारों की कल रात के बंक में कोई इन्वाल्मेंट थी तो आप मुझे अभी बता रहे हैं और फिर खुर्शीद की कैनिंग क्यों करवाई सर खुर्शीद का कसूर यह है कि उसने उनकी बातों में आकर हास्टल का डिसिप्लिन खराब किया सर वो आस्टल जिसकी सारी जिम्यदारी उसके बाप के मजबूत कांदों पर है उसने अपने जाती बाप की रिट को चैलेंज किया है और एक पुरी मसाल कायम करने की नकाम कोशिश की इसलिए उसकी कामियाब केनिंग हुई सर मेरी आप से दर्खास ये है कि कल रात के वाके पर एक आजाद और खुब मुखतार इंक्वाईरी बिठाएं जो कि हर किसम के दबाओं से बाला तर होकर इन चारों को एक ऐसी करार वाके सजा दे कि आएंदा किसी को हास्टल की दिवारों पर शब खुब मारने की हमत ना हो सर अकबाल के शाहिनों यानि इन चारों कमीनों को अगर अभी से ऐसी साज़शे करने की अजाद दे दी गई तो आगे चल के सर ये कहीं दुश्मन के आला एकार ना बाच जाए सर पदर बिन मगीरा और हातिम अंद्लूसी जैसे मुझाइदों की रूओं को हम क्या जवाब देंगे सर तो इस इनक्वाईर के लिए मैं रजा कराना तोर पे खुद को और आपको नामजद करता हूं सर क्योंके ना तो आप किसी के द्वाओं में आते हैं और ना मैं अब अन्दाज बयां गर्चे मेरा शोख नहीं है शायद के आपके दिल में उतर जाए मेरी बात फिर्दौस साब आपको गलत सहमी है आपका अन्दाज बयां शोख भी है और चंचल भी जाए उन चारों को बलाएं जी सर जी सर जी कौन शेर का बच्चा ये शेर पढ़ेगा सर शेर यार की उर्दू बहुत अच्छी है उसे पढ़ा है ना हाँ शाजेन अब पढ़ोगे सर मैं जी सर मेरी दूर की नजर अच्छी बहुत कमजोर है अब क्या लेखाव है समझ में नहीं आ रहा रात को आस्टल से बागते हुए सब कुछ नजर आता है सब कुछ दिखाई देता है और दिन देहाडे बौर्ड नजर में आता इंसान है या उल्लू है खड़े हो जाए पढ़िये शाबश खमे हस्ती का असद किस से हो जुज मर गिलाज शमा हर रंग में जलती है सहरी साहर होने तक हां जी शाबाश ये किसका शेर है सर असद का कौन असद सर शाइर इस पांग जिसका शेर है ज़ Dalamie Bazi, बंद करो शादेन क्यूं सब का वक्त जाया कर रहे हो आज हम किस शाइर को पढ़ रहे है ये किसका शेर है सर असदमानतलीख्हान पर दो मेंने रह गे आकरी अम्तखान को और अभी तक ये मालूमने ये किसका शेर है वह है कोई जिसको ये मालूम हो ये किसका शेर है या इतने बड़े अजीम शायर की तौहीन पर मैं जहर खा के खुद कुशी कर लूँ सर ये शेर असदुल्ला खान गालेब का है जिसे अर्दू के सारे उस्ताद शायर अपना उस्ताद मानते है वेरी गूड शाबश वेल डन जी जी आईए जी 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 शारिक, शाजैन, साद और शरियार इन चारों को हेड़ मास्टर ने बलाए है जी तर श्रीव ले जाए है सादे अभी चुटी में मेरे साथ किया है ना उसका मैं बदला ज़रूर लोगगा मुझे असा दमाना तली पकड़ा के खुड्टीचर के साम शाहर नमगे बना लिया है हाहा, हस लो भखेर तो खुल के क्या-क्या लगाओ ना और तो प्स पस के क्यो हसरे हो हाँ भई, क्यो बुला ऐ है है कोई ज़़ूरी काम है क्या हाँ, Headmaster ने बुलाया है, पाकिस्तान के अनॉमिक कंडिशन पर कोई राय लीन इती हम तो साइटिस्स है, हमारे एकॉनमी से क्या भी पर भे बाए है SHUT UP! Ooyoyoyoyoyoy, shut up, bhai, shut up, pherty झाय, shut up, pherty head घोरते का हमारा भॉछ सक लॉंड़ा है वो भी क्या दिन थे जब ये जिन थे अब येतियों है, सब के प्यों है SHUT! head boy, तुम्हेत मारी सक्तिगी करस्त प्रिस बताओ ना हम ये क्यूं गुलाए है कल फसाया था ना खुरशीद को, इंक्वाइरी लग गई है, चलो जी भाईयो, यतीमी और मासुमियत का मास चड़ा लो अपने अपने लांती बूतों पर चलो ये सब सुनने के बाद, तुम लो कुछ बोलोगे भी या यू ही सर जुकाई रखोगे हमारे गाउं में दुलन की खामोशी जो है, रजामन्दी समझी जाती है इनकी भी खामोशी जो है, इनके गुनागार होने का सबूत दे रही है अगर हमने कोई जुर्म किया है, तो उसका सबूत का है आपने हमारे खिलाफ जूटी कहानी बनाई और सर को बता दी मैं आपको कभी माफ नी करूँगा क्या सबूत है कि हमने खुशीद को पसाया है क्या हमें किसी ने उससे बात करते देगा है तो हमसे बड़ी बात करने की कोशिश करता है, तोस्ती करने की भी कोशिश करता है उन्हें इंकार कर दिया तो उसने ही हमारे खिलाफ लाइनिंग किया अफसोस की बात तो यह है कि फिर्दास साब जैसे असूल पसंद आदमी अपने ही बेटे की बातों में आदे सर चर्चर ने कहा था जब आपकी असूलों पर आपके रिष्टे पसर अंदाज होने लगते तो समझें शिकस ताप का मकद्र बन चुकी है ठीक है सर अगर आप बगेर किसी सबूत के हमें सजा देना चाहते हैं तो आपकी मरसी लेकि नेपोलियन ने कहा था कि जिन माशरों में जर्म का सबूत नहीं होता वाना इंसाफी का भूत होता है जो कलियों खूचों बजारों में तंतिनाता पिरता है और सर फिर एलसन मेंडेला को भी तो सबूत के बग़िर इतने अरसे जेल में रखा फिर एक दिन आया जिप पूरी दुनिया ने उसकी बेगुनाई की गवाई दी सर न्यूटन ने भी न अपनी आखरी जंग में जाने से पहले अपनी कौम से खिताब करके यही का था कि ऐ फ्रांस के लोगों चाहे मैदाने जंग में मेरी लाश ही क्यों ना मिले लेकिन तुम किसी बेगुना को बग़िर सबूत के सजा मत देना अच्छा न्यूटन ने कौन सी जंग लड़ी थी बैटा सर फर्स्ट वर्ल बार अरे बेवखूफ न्यूटन साइंटिस्ट था जैनरल नहीं था इसको किसने एडविशन दिया है मेरे कॉलेज में सॉरी सर थोड़ा कन्फ्यूज हो गया था मैं जी फिर्दास साब आपके पास सबूत है तो बताईए सर ये चारों ही मेरा सबूत है कि सर से लेकर पैर तक चलते फिरते चूट है पिछली तफ़ाए उन्होंने साद की अमी की सालगिरा का जूट बोलकर अपनी जान बचाई थी अब इस से बड़ा क्या सुबूत होगा कि ये अपनी जान बचाने के लिए कुछ भी कर सकते है अपने वालदें पर जूट बान सकते है साद क्या वो जूट था सर मैंने बेगम साहब को मेरा मतलब है साद की अमी को फोन किया था सालगिरा की मुबारक बात देने के लिए तो उन्होंने मुझे बताया कि उनकी तो सालगिरा अक्तूबर में होती है आसल में प्रिगेड ये फ्राज के साद सर मैंने सर्व किया है इसलिए मैंने फोन किया था अब पुछे न साथ से कि अगर ये सच है ता फिर जो खुर्शीद ने भी काया वो भी सच है साथ सच सच बताओ तुमने जूट बोला था उस दिन सिर्दास सब आज ही शारिक नेपॉलियन साथ चर्चल शहरियार मंडेला और शाजैन न्यूटन के घर काल करके इनके पैरेंट्स को बताएं कि वो सब फ्राइडे की कैनिंग में हमारे महमान होंगे सर सॉरी सर सर दुबारा किया तो ज़रूर पैरेंट्स को बुलाईगा पर इस बार सिर कैनिंग से काम चलाने सर रम बहुत शर्मिंदा है सॉरी सर प्रीज सर एक और चांस देंगे सर सर फिर कभी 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 नी करेंगे सर प्रीज गट आउट सर प्लीज सर गट आउट सर दौसाब आप कहा जा रहें सर इनके पैरेंट्स को काल करने कोई जरूरत नहीं इनके पैरेंट्स को ये इंप्रेशन देने की कि हास्टेल के लड़के हमारे कंट्रोल में नहीं है फिल्हाल सिर्फ कैनिंगी काफी है सर जारो जो पिमालों की केट्रेन हारी है कहीं और चल के खेलते हैं आज अब से साफसा बात कर के रहेंगे आप जम के खेलेंगे चलो अब पहली बैटिंग मेरी दो बैट दो नए नए यानि बाट जी अवारी टीम ने फैसला किया है आपको नहीं खलाए के क्यों क्यों कि तुमें एक नंबर की बैमानों मैं आज वादा करती हूं कि ना बेमानी करूँगी और ना करने दूँगी ने, ने, हमें आपके बाते में यकीन ने है कसम खाओ ये चुटके, अल्लामिया ने कहा है कि थोटी थोटी बातों पे कसम नहीं खानी अच्छा, तो हमारी अम्मी ने भी तुमारे साथ खेलने से मना किया है जब तक कसम नहीं उठाओगी, हम तुमें नहीं खिलाएंगे अच्छा, ये बात है तो मेरे बाप की जमीर पर खेल के दिखाओ ये अल्ला की जमीन है जमीन अल्ला की है, लेकिन कबजा मेरे बाप का है सारा गाउ जानता है कि ये गाउ चौदरी महदीन का है मैं नहीं खेलूँगी तो खेलने भी नहीं दूँगी आके तुम लोग सोच लो, फैसला क्या करना है अरे आनीवाजी हम तुम अजाका लेते ये ले ले खेले सवर्जदार लगते हो सवर्जदार लगते हो चलो अँग राज चुप करो, चुप ये ये चेकिंग बॉल थी, चलो, फिर से होगी चीटार है कितिनी आउड़े चुप कर, आउड़े ये नो बॉल थी, अभी दुबारा करेंगे, चलो आउड़े आउड़े एः, ज्यों बार बार नो बॉले करा रहे है क्या होगे, है, चीटिंग क्यों कर रहा है एमान दारी से, अराम से, आइस्ता, आइस्ता, हलकी हलकी बॉले कराओ है, और जब आउट होगा ना, मैं खुद ही बता दूँगी चलो, चाबश एः, चाबश यार, सरदोस साब, अपने हाथ, पैर, मूँ, सब कुछ धोगा हमारे पीछे पढ़ गए यार, घर फोन कर दिया, ये क्या इंजानियत है अरे, नहीं किया फोन यार, बलफ मारे हैं तू बलफ में आ गया है हेड मास्टर साब ने भी पेरेंट्स को कॉल करने का बलफ ही मारा था, और हम सब भी पैक हो गई मुझे पहले ही पता होता ना कि वो धंकी दे रहे हैं तो उनके सामने रहम की भीक ना मंगता मैं प्यार आजकल के टीचर ज़्टें ही यूं होते हैं? ऐसे होतें उस्ताद? इजददर उस्ताद ना हमारे बालदेन के जमाने में होते थे जो कि अपने शाकृतों को ओलाद समझा करते थे आजकल के मास्टर तो बलफ मास्टर है क्या अजीब दोरा गैबन, अजीब दोरा आया नहीं आने वाला है कौन? मेरा बाप मुझे ये कीन है के मेरे घर फोन किया हमने भाई कोई फोन नहीं किया जूड बूल रहे थे तेरे से सुना नहीं वो हेड मास्टर ने क्या कहा था? यही के चोटी-चोटी शिरारतों पर अगर हमने पेरिंट्स को बलाना शुरू कर दिया ना तो कॉलिज का इमिज खराब हो जाएगा क्या अद्मी है यार ओ भाईयो, हमने कौन सा कोई कतल किया है कि हमारे पेरिंट्स को बलाया जाएगा वो तो टेंशन ना ले, नहीं किया तेरे घर फोन तो पर फरदौस साब को कैसे पता चला कि मेरी अम्मी की वर्टे आउक्टोबर में देख वो तेरे बाप के यूनिट में था ना देख, जो जूनियर अफसर होते है ना वो सीनियर अफसर के सामने नंबर बनाने के लिए जिन्दा तो क्या, मुर्दों की भी बड़ देर्स अपनी डायरी में लिख लेते हैं ताकि वो बड़े असाब को फील कर आ सके ना क्योंकि फैमिली कितनी इंपॉर्टनेट है सुबधार साब के लिए बिल्कुल ठीक है रहे और अगो उन्होंने तेरे घर पर फोन किया होता ना तो तेरा बापा अपनी पूरी उनिट के साथ तेरों पर हमला पर हो चुका होता तो ऐसी टेंचिल ले रहे है यार ऐसे हमले से याद आया हमला करें हैं? हम ए तू पागल होगी है इस बार पकड़े गए तो कॉलेज से नकाल देंगे पकड़े जाएंगे तो नकाले जाएंगे ना ऐसा escape route निकाला है तेरे भाई ने ते फिटो उसको पॉप भी नहीं पकड़ पाएगा हैं? कौन सा? देख जो chapel है ना उसके पीछे वाली दिवार बैट गई है वहीं से लेकर जाओंगा भाईयों को अब चलो ना पर हमें बहुत खारिश हो रही है मुझे लगता है तू अपने पिछले जनम में आशना के साथ फरार होने वाली लड़की रहा है तुझे जाना है तू जा हमें दर ही रह रहे हैं क्यों नहीं चरिया चले चान हो जाएंगे अपने आशना के साथ रंग्रलिया मनाने आशना के साथ रंग्रलिया मनाते हुए गरिफ्तार होने का मज़ा तुम क्या जानो साथ बैबू अजब हैसना बंद कर उठ पहले ही लेट हो गए है यह कौन जूते पिनाएगा तुछ पेने का अपने जूते उठाश ना कारवाई डाले जब दिलिए तो रहुजा यार चल सदे भाग क्या कर रहे भाग निकल यार कभी दिन में भी बंक पार ना चाहिए राथ को तो साहिए यारी रान के अपने अपने घर चली जाते हैं तो खुदा की नेमदों का शुकर अदा करते हुए जितनी दौना तुझे इस वक्त मिल रहे है ना उनी से अपनी आंखे ठंडी कर भाईयो सुनाए जीजिस अंड मेरी की तरफ खुदा की नेमते हैं वा फिर तादाद में मौजूद हैं वहाँ चले है तो यही तो वक्त है मेरी रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ भी हमारी जैसी लड़कियों का ग्रूप है जो कि हरोज रात को हॉस्टल बंक करके जिक्न कॉन सूप पीने जाती है मौल रोड तो जल्दी चलो ना कहीं सूप पीके चलीना जाएं कौन इस वरक इतनी दूर जाएगा यहार पांच मिंट की तो वाक है चलना लांती कहीं कि कल रात कु कमरे में पानी नहीं था ना तुमाने तो जगा यहार कॉर्डों से जड़ा पानी लेकर आ तूने क्या जवाब दिया कब क्या का तब क्या का तब क्या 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 झाल आवे सां ऱ वे एब एना ताम जो. शान, उकना सकुम्सेती दार तो किले. मेरा तजर्बा कह रहा है, भाई है. तोमों की शक्ले मिलाके देखना, एक दम भाई भेन लग रहा है. और उपर से लटके का भेवियर देख, बिल्कुल भाई हो वाला है. देखनी रहा, कैसे बार-बार गड़ी की तरफ इशारा करकी कह रहा है, जल्दी कर गर चले. पहले गलत हुआ है, जो अब होगा. इन मामलों में पीएजडी की भी है तेरे भाई में. यार, मुझे तो वही चक्कर होगा है. अरे हार, अगर वही चक्कर होता न, तो इस लड़के की आँख में भी भूख होती, जो हमारे शारे की आँखों में 24 गंटे होती है. इस अब भाईयों की तरह मुझे लानत सजाए खड़ है. भाईयों की आँखों में. अब आँवाईयों की आँखों में. तुझे अब ही पी मेरे एक्स्पीयंस पे शक्कोर है, न? जल, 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 कहा लेकर जालीओं, भेव पीछा करने हैं, श्रजएर. जीए, निवेजाए माईदे हैं, जायाँ जायाँ. सुझा बेचेन, रूह आजाएंगी वो दोनो, बहुत ही रोग यह यह यार, कई वो पकड़े ना गए हो, और अगर वो पकड़े गए ना, मैं खुद को कभी माफ नी कर पाऊंगा, हम भागए और वो पीछे रह गए, वो टेंचिन हो रही है मुझे, वो कुछ नहीं होगा है बाप है हम दोनों के वो, इस्जत और इतराम से लड़की को घर तक छोड़ने के होंगे आगर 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 यह जो बन्दे मारे जाते हैं। तुम बिलकुल वही काम कर रहा है। जो अमारा गाहूं में शादा अप गुल ने किया था। तुमें पता है। जब लड़की के बायों को पता चला था ना हम जब लड़की कर दो कि उता हुआ हूए नहीं तुम तो जामया मस्चीद के इमाम नज़रा था जाहर है। जैसे तुम शाकल से लड़ था जाद भाला चलो हमारा क्राया दो अंज़रे हम भी कि तुम्हारे चाहर मेन रगणा जाबश चाहर अशचा है यह नहीं पर खान साब ही शकर रहे हैं अब खान साब है। शक अब हमें तो शकीन है तुम दोनु शेकल सी लिफंगा है। खान साब तुप तुबड़े मज़दाराब मी हो यार। हार। क्या सबरदस बातने करते हो। लाओ हाथ मेलाओ, हाथ मेलाओ ना। आज से हमारी यारी पक्की। देख, हमारे गाहों में ना लोग बदलके भाही बनते हैं। हम तोपी बदलके बन जाते हैं। वह अर। तो मिनिट में वापस कर दूँ अना यार। मेरी तोपी उधा रही हां। अच्छा, खान भाही बस तो मिनिट सबर करो। महारी झांड़गी बदलके वाही वाहीज मारे ही वाही से लिझा के लाहीज ना टेकते हैं। मैं मिशन पूरा कर गाया है है। मैं यश्य जाजयन, यहर्ज बदलके लिखाएं। कि रखर भाही को और गाही सवाल कर करें। जो खान भाई, कल को लोग क्या कहेंगे, कि एक पठाने एक ऐसे इंसान से सवाल किया, शक किया उस पे, हां, जो कि उसे दिल से भाई मानता है, जा तु कहां जा रहा है, अभी तु टेंशन ना ले, सब ठीक हो जाएगा, खान भाई, कारी स्टार्ट रखना हो, लाइटें से निवे आप एघके पोजा है, जाएड भाईआ, जाएग करिड़ज देन स सलां। सलाम बाई, पाई, गी कोरा है कमारे वाले कoule? जी भैड, क्या लेएखती है? आजी गुलरहमान को बोलो, को से शदाब खान आया है खान साब ये आजी गुलरहमान का घर नहीं है क्या मज़ाग करता है भाई हम पहले भी दस बार इदर आ चुका है हम आजी के टेक्सी चलाता है खान साब, आप गलत दर्वाजे पे आगे है तुम गलत बोलता है मड़ा हमने अभी अभी इस दर्वाजे से खुर्शीद बीबी को अंदर जाते देख है कौन खुर्शीद बीबी? हाजी का बेटी, अभी अभी तो गया है अंदर खान साब आप गलत दर्वाजे पे आगे है नजी सब रोगी, ना खुर्शीद बीबी रहती है यह देख है, यह क्या लिखा हुआ है यह जाहिद आइम्द का गह ओ मड़ा, हम टु जाहिल अन पढ़ बनद है हम को क्या पता क्या लिखा है है भुदा का करसम हमने अभी अभी खुर्षीद बीभी को अंतर जाते देख है खांसाब क्यो दिमाग खा रहे हो कौँजी खुर्षीद बीभी अपी अंतर क्या है पाडी में सुफेद काप्रो में वो खुर्षीद बीभी नहीं है वो दुआ वेगम है तैंक यू ब्रो जिन्देगी रही न तो दोवारा मिलेंगे हां आपि रखने ले इतरा ओ, वह लफंगे इतरा ओ, और और शौडए गानी तुमको जोड़े गानी तुमको नो बाग या बुश्ति लाज़ी कर दो काड़ी चलें काड़ी चलें वात में साथ तुम को चोड़ेगा नहीं क्या हो सर्दार भाई कौन ता दर्वादे पर कोई बंदा आया हो तो पिठान बान के कहता है यह खुर्शीद बेगम का गार है पता नहीं कहां से लोगा जाते हुए मेट्रिक मेश्क लड़ाया था इसने समझ गया समझ गया अब से वह हमारी भावी दोस्तो अब समने भावी की इतनी इज़द करने है जितनी इज़द हम अपनी मा की करते हैं आज से हम उससे करेंगे भावी मा नहीं धर्टी मा पता भी मालूम कर आया हो और नाम दी ना कर क्या मतलब लड़की का नाम है दूआ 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 दूआ